तो अरे गाड़ी कौन सी है? अरे था कौन? अरे बता तो दे।
हाँ, ये जो आप लोग देख रहे हैं ये आपको याद है कौन है? चलिए हम आपको बताते हैं कि ये लोग कौन है। मैं आप लोगों को बता दूं कि आज से दो या तीन दिन पहले khesari lal yadav जो हैं हरियाणवी इंडस्ट्री में जाकर काम किए थे सपना चौधरी के साथ, और उस गाने का नाम था मटक मटक। और वो गाना काफा काफ़ी मतलब अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी कर रहा था, क्योंकि उसमें कई लोग का कोलेब्रेशन था, तीन चार लोगों के साथ। और उस गाने का जो एक जो है वो म्यूजिक डायरेक्टर है और एक जो है उसका सिंगर है। इन दोनों का नाम है, एक का विश्वजीत चौधरी और एक का नाम है गुलशन शर्मा। जी हाँ, इन दोनों का खबर ये आ रहा है कि बहुत जो है मार पड़ी है, अचानक से इन पे जो है वो अटैक कर दिया गया है। अटैक क्यों किया गया है ये आप लोग वीडियो में पूरा समझिएगा। तो बात ये कहा जा रहा है कि इन दोनों को ऊपर जो है इसलिए मारा गया है कि जो लोग इनको मारे हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि ये जो गाना था वो हमारा था, इसका कंटेंट जो था वो हमारा था और इसको जो है चोरी करके जो है वो गाया गया है। और ये चीज़ का खुलासा जो है ये दोनों खुद आज से जो है पहले लाइव आए थे, मतलब जब ये गाना ट्रेंडिंग में गया था और तभी इन लोगों ने ये बात बोल रहे थे।
भाई कॉल आने लग रही है गुलशन के पास भी, पहले गुलशन के पास भी आई है, उसके बाद मेरे पास भी आई है कि गाना उनका था यो। तो भाई किस हिसाब से उनका था, हमने तो आज तक लग नहीं बेरा पाटा, उनकी कॉल जरूर आने लग रही है, लेकिन बेरा नहीं पाटा किस हिसाब से उनका गाना था यो। तो किस हिसाब से उनका गाना था ये पता नहीं भाई, धमकी किस हिसाब की दे रहे हैं वो। भगवान।
अभी जो आप लोगों ने ये लाइव देखा ये उसी चीज़ का जो था आज से, मतलब कि इन लोगों को, हालांकि जब गाना रिलीज किया गया था, ये मटक मटक जो गाना आया था सपना चौधरी का वास्ट म्यूजिक पे, तो उसी दिन से जो था इन दोनों को जो है वो धमकी मिल रहे थे। आ, इनको बोला जा रहा था कि ये गाना को जो है हटा दो हटा दो, पर ये हटा नहीं रहे थे। उसके वजह से जो है इन लोगों को जो है पीटा गया है। जी हाँ, जो कि इन्होंने खुद ही अपने ये में मतलब वीडियो में लाइव सेशन में इन्होंने बताया है कि भाई कोई लोग हैं जो धमकी दे रहे हैं, लेकिन मुझे पता नहीं है कि किस चीज़ के लिए है, किस चीज़ के लिए है कि कहाँ पे इनका कंटेंट जो है यूज किया गया है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि khesari lal yadav ने अब bhojpuri से उठकर हरियाणवी इंडस्ट्री तक जाकर जो है वो चोरी का मामला जो है फैला दिए हैं। मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि भाई अब bhojpuri में रहते हैं तो यहाँ पे चोरी, बॉलीवुड में जाते हैं तो वहाँ पे चोरी, हरियाणा में जाते हैं तो वहाँ पे चोरी, मतलब हर जगह जाते हैं तो कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी करके ही आते हैं। उसके बाद मामला जो है बहुत सा गर्म हो गया। गुलशन कुमार का ये देखिए आप लोग का पोस्ट ये लिख रहे हैं। फिर उसके बाद उन्होंने बोला है कि मुझे तो मतलब हम तो बच गए लेकिन तुम लोग नहीं बच पाओगे।
तो एक तरीके से कह सकते हैं कि या तो ये रियलिटी है, अगर रियलिटी है तो कहीं ना कहीं चोरी हुआ है, और अगर कहीं ना कहीं चोरी नहीं हुआ है तो फिर एक तरीके से जैसे भोजपुरी में कंट्रोवर्सी कर करके कर करके khesari lal yadav अपना चमकाना चाहते हैं, उसी तरीके से अब वो चाहते हैं कि हरियाणवी इंडस्ट्री में भी कंट्रोवर्सी के सहारे लेकर जो है वो आगे बढ़ा जाए। बहरहाल आप लोग को क्या लगता है कि क्या ये कितना सच्चाई है इस वीडियो में, आप लोग बताइए। क्या khesari lal yadav कंट्रोवर्सी करना चाहते हैं या सपना चौधरी करना चाहती है? क्योंकि सपना चौधरी का पहले से, मैं सपना चौधरी को तो मान नहीं सकता, वो तो पहले से भी हरियाणवी में इतना फेमस है क्योंकि गाने बहुत जाते हैं, बिलियन में गाने हैं, बल्कि उसी चैनल पे बिलियन में गाने हैं। तो ये किसके ओर से हो रहा है और क्यों हो रहा है, ये चीज़ तो समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं प्रोपेगेंडा इसमें है, क्योंकि पहले मारपीट फिर उसको बच जाना, अगर मारना ही होता तो अच्छे से मारता, और अगर मारे भी तो ये लोग एफआईआर भी कर सकते थे, अभी तक एफआईआर नहीं हुआ है, ये भी आप लोग समझ लीजिए। तो कहीं ना कहीं एक तरीके से कंट्रोवर्सी क्रिएट किया जा रहा है, हाइप क्रिएट किया जा रहा है कि इस गाने को जो है वो व्यूज बटोरा जाए। और सुबह से देख रहे हैं कि न्यूज भी बन रहा है बहुत सारे, और नहीं तो फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि चोरी, जो कि भोजपुरी से अब उठकर, मैं भी पहले भी बोला था कि इंटरनेशनल चोर है भाई, तो हरियाणा तक अब चोरी का मामला पहुंच गया है। बाकी आप लोगों को क्या लगता है ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।